Hello guys, welcome back to Tip Concept. और आज हम लोग देखने वाले हैं साइबर सिक्योरिटी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है की लॉगर्स। ओके, तो की लॉगर्स पे यूजुअली शॉर्ट नोट्स का आता है आपका। rgpv के अगर हम लोग सिलेबस की बात करें तो यूनिट फाइव से आया है और हर बार की लॉगर्स है ना एज अ शॉर्ट नोट के फॉर्म में आया है। छोटा टॉपिक है, ज्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं। तो जो की लॉगर्स है, इसकी पहले मैं डेफिनेशन लिख देती हूँ। की लॉगर से पहले आपको ये समझना जरूरी है की लॉगिंग क्या होती है। की लॉगर्स तो डिवाइस है जो यूज होते हैं for key logging, is used for key logging. तो आपको की लॉगिंग पढ़ना जरूरी है। की लॉगर डिवाइसेस है। तो की लॉगिंग क्या होती है, इसकी डेफिनेशन मैं लिखती हूँ तुरंत। की लॉगिंग को Keystroke Logging भी बोला जाता है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे Keystroke Logging लिखा है, सेम है की लॉगिंग या Keystroke Logging. देखो तो Keystroke Logging या की लॉगिंग क्या होती है, it is an act of a tracking and recording every keystroke entry made on a computer often without users permission. ठीक है, ऑब्वियसली यूजर के परमिशन के बिना आप क्या कर रहे हो, की स्ट्रोक की है ना उसकी एंट्री ली। की स्ट्रोक क्या होता है वर्ड, की स्ट्रोक क्या होता है कि जो भी आपने अपने कीबोर्ड पे प्रेस किया है उसे की स्ट्रोक माना जाता है। आपने एक बटन ए टाइप किया, ठीक है, ए बटन दबाया या फिर ना कोई भी की प्रेस करी अपने कीबोर्ड में, वो ऐसा की स्ट्रोक काउंट होती है। तो अगर आपको की स्ट्रोक की भी डेफिनेशन लिखनी हो तो आप यहाँ लिख सकते हो कि व्हाट इज Keystroke. इस की स्ट्रोक का रिकॉर्ड रखना, okay, without a user's permission, keystroke logging कहलाता है। और Keystroke Logging के लिए हम लोग keyloggers यूज करते हैं। समझ गए आप लोग? अब ये क्यों यूज करते हैं, तो इसका मेन पर्पस है आपका है ना कोई सेंसिटिव इंफॉर्मेशन निकालना। अब मान लो अगर आप पासवर्ड डाल रहे हो, आप कुछ भी डाल रहे हो, आप कीज ही तो यूज करोगे ना पासवर्ड एंटर करने के लिए, ओके। तो यूजुअली, यूजुअली है ना कोई भी पर्सन, ये इवन की लॉगर जरूरी नहीं आपके कंप्यूटर में हो, आपके एटीएम मशीन्स इन सब में भी एक टाइम था जब की लॉगर्स और ये सब इंस्टॉल कर दिए जाते थे बाय हैकर्स, कि जिससे एटीएम पिन या ये सब पता चल सके, ओके। की लॉगर्स वहां पे भी यूज होते थे। तो की लॉगिंग का यही पर्पस है, आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन विदाउट आपके परमिशन के निकालने के लिए ही की लॉगिंग यूज करते हैं। अब देखो की स्ट्रोक में सिर्फ ऐसा नहीं अल्फाबेट, मैंने जैसे बताया अल्फाबेट सिर्फ काउंट नहीं होती, क्या क्या का रिकॉर्ड रखा जाता है कि आपने कितना बड़ा लेटर टाइप किया है, की फ्रेज कितना बड़ा था मान, ठीक है। फिर time of the key phrase, अब मान लेते हैं कि आपने शिफ्ट दबाए रखा और आप है ना डाउनवर्ड की दबा रहे हो फॉर सिलेक्शन, तो आप शिफ्ट करके र-, कब तक दबा के रखे उसका टाइम स्टैम्प भी होता है। वेलोसिटी ऑफ की प्रेस, ठीक है, ये की स्ट्रोक नहीं है, की प्रेस है। ठीक, वेलोसिटी किस स्पीड से टाइप किया। अब देखो अक्षय में तो A K S H A Y, but ये इतनी जल्दी टाइप होता है कि पता चल जाता है ये एक ही वर्ड की बात चल रही है। Okay, A N D and है तो वो एक वर्ड है, ये कैसे पता चला? क्योंकि वो इतनी तेज वेलोसिटी से टाइप हुआ है, उसे कम टाइम लगा है। ठीक, तो ऐसे करके पता लगाया जाता है कि फाइनली क्या की प्रेस हुई थी, फाइनली क्या वर्ड लिखा गया था। Name the key used, obviously shift use हुई, एंटर यूज हुआ या अल्फाबेट की यूज हुई, ये सारी चीजें। तो ये चीजें जो एक की स्ट्रोक में आपका एंट्री लेती हैं। फिर आ जाते हैं की लॉगर्स के example. Example of keyloggers. Keyloggers दो टाइप के होते हैं, ठीक है। पहला सॉफ्टवेयर पढ़ते हैं हम लोग, सॉफ्टवेयर की लॉगर्स होते हैं, हार्डवेयर की लॉगर्स होते हैं। सॉफ्टवेयर की लॉगर्स की अगर बात करें तो ये कंप्यूटर प्रोग्राम होंगे। ऑब्वियस सी बात है, सॉफ्टवेयर की बात चल रही तो ये कंप्यूटर प्रोग्राम ही है। अब इस केस में क्या रहता है, ये जो कंप्यूटर प्रोग्राम रहता है ये डायरेक्ट कहाँ अटैच होगा, आपके हार्ड ड्राइव में अटैच होता है, installed in your hard drive. क्योंकि आप है ना कोई भी देखो जो भी आपका एप्लीकेशन प्रोग्राम आप है ना बाहर से डाउनलोड करते हो, जैसे फॉर एग्जांपल अपने है ना किसी माइक्रोसॉफ्ट स्टोर हो गया या इन सबसे डाउनलोड करते हो अगर कोई भी सॉफ्टवेयर आप, तो वो एप्लीकेशन लेयर के ऊपर काम कर रहा होता है। तो वो कोई भी ऐसा है ना बोलते हैं ना कमांड आपको परफॉर्म नहीं करने देता है जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल बोलते हैं ना परमिशन मांगे, तो वो एग्जीक्यूट ही नहीं होता है। तो अगर हमें की लॉगर या बिना परमिशन के कोई भी हार्डवेयर डिवाइस को मैनिपुलेट करना है तो उसे हार्ड ड्राइव पे लगाना पड़ेगा आपके डिवाइस के, जिससे उसे परमिशन बार बार लेनी ना पड़े यूजर से। हमें यूजर की परमिशन के बिना ये काम करना है ना, तो आप इसलिए हार्ड ड्राइव में इंस्टॉल करते हो इस कंप्यूटर प्रोग्राम को जो भी आपके सॉफ्टवेयर की लॉगर्स होते हैं। अब सॉफ्टवेयर की लॉगर्स कितने टाइप्स के होते हैं, तो अगर टाइप्स की बात करें तो एक होता है आपका एपीआई बेस्ड की लॉगर, एक होता है आपका फॉर्म ग्रैबिंग। फॉर्म ग्रैबिंग जो की लॉगर होता है वो आप ऊपर से भी इंस्टॉल कर सकते हो, क्योंकि ये कहीं भी क्या बोलते हैं आपका इनपुट पे काम नहीं कर रहा। फॉर्म ग्रैबिंग जो है वो इनपुट पे काम नहीं कर रहा, वो क्या देख रहा है कि किसी वेबसाइट में आपने कोई फॉर्म भरा है तो उस फॉर्म में क्या डेटा गया है, तो एक टाइप से ये ब्राउजर लेवल पे काम कर रहा होता है ये फॉर्म ग्रैबिंग, ठीक है। एक हो गया आपका kernel based. Kernel based obviously hard drive पे इंस्टॉल होगा। एपीआई बेस्ड भी हार्ड ड्राइव पे होता है। एपीआई बेस्ड यानी एवरी टाइम कुछ भी की स्ट्रोक आपकी परफॉर्म होगी थ्रू एन एपीआई वो हिट करेगा और है ना डाटा थर्ड पार्टी को भेजते जाएगा।
Every time a keystroke is perform API hit, keystroke API, ऐसे करके काम करता है API based key log. Kernel based, kernel में है ना जो भी काम, जैसे बोलते हैं ना कर्नल लेवल, यानी बहुत ही basic level of key keylogger की बात चल रही है यहाँ पे, कि उसे ना कोई भी परमिशन नहीं लेनी पड़ रही है एडमिनिस्ट्रेटिव, वो डायरेक्ट कर्नल से इंटरेक्ट कर ले रहा है। तो ये होगा आपके software keyloggers. अब आ जाते हैं hardware keyloggers. Hardware keyloggers are more common than software keyloggers. मतलब इनिशियली हार्डवेयर की लॉगर्स का ही यूज होता था। तो जो हार्डवेयर की लॉगर्स है उसमें अगर मैं टाइप्स की बात करूं, ये ऑब्वियसली हार्डवेयर है तो ये अटैच किए जाते हैं आपके डिवाइस से, अटैच टू योर कीबोर्ड और डिवाइस, कीबोर्ड जो भी इनपुट डिवाइस है उससे, ठीक है। इसके टाइप्स में पहला टाइप आता है आपका नॉर्मल कीबोर्ड की लॉगर। पूरी चीजें कीबोर्ड के, आपको बोलते हैं ना कुछ याद ना भी रहे तब भी आपको कीबोर्ड तो वर्ड याद रह ही गई रहेगा। इसमें क्या रहता है, कनेक्शन केबल के थ्रू इसे अटैच करते हैं। इसके बाद आ जाता है हिडन कैमरा। अब ये बोलोगे कि हिडन कैमरा क्या है, अरे देखो की लॉगर्स का सीधा पर्पस क्या है, आपकी कीज को मॉनिटर करना। तो वो चाहे आप है ना कीबोर्ड इनपुट से कर लो, चाहे हिडन कैमरा भी आप इंस्टॉल कर सकते हो जो ये मॉनिटर करेगा कि आपने कौन-कौन से कीज प्रेस किए। ये विजुअली ट्रैक रखता है, ये इसका ट्रैक नहीं रख रहा कौन सा बटन प्रेस हुआ है, ये ये ट्रैक रख रहा है कि आपने कौन सा बटन प्रेस किया है। एक टाइप का समझ लो, अगर तुम्हारा कोई कलीग है, कलीग तुम्हें पासवर्ड टाइप करते हुए देख रहा है, तो अरे उसे पता है ना कि पहले तुमने के I R type किया है, ठीक है। तो ये विजुअली ट्रैक रख रहा है, एक टाइप का हिडन कैमरा आपके में इंस्टॉल किया जा सकता है जो विजुअली ट्रैक रखे कि आपने कौन-कौन से कीज प्रेस किए हैं। So this is all about keyloggers. That's it from my side. Subscribe for more.